हेलो बच्चों, आई होप सारे बच्चे अच्छे होंगे, बिल्कुल फिट एंड फाइन होंगे। तो आज हम जीके में थर्ड टॉपिक करेंगे, that is mother earth. ठीक है बच्चों, आज हम Mother Earth पढ़ेंगे। अच्छा, सबसे पहले बच्चे मुझे ये बताएंगे कि मम्मा का, मदर का मीनिंग क्या होता है? सॉरी, मदर का मीनिंग क्या होता है? मदर माने मम्मा, मम्मी, है ना? आपके घर में मम्मी है, उसको हम मदर बोलते हैं ना। ओके, आप मुझे ये बताओ, आप अपने मम्मी से कितना प्यार करते हो, आप कितना केयर करते हो? बहुत ज़्यादा ना, सब करते हैं, सब अपने मम्मा से बहुत प्यार करते हैं, सब चाहते हैं कि उसका मम्मा बहुत खुश रहे, उनकी मम्मा को बहुत सारी खुशियाँ मिले, है ना? हम सब चाहते हैं। तो सेम लाइक अर्थ, ठीक है, ये जो अर्थ है, ये जो हमारा इन्वायरमेंट है, वो हमारी मम्मी जैसा है, ठीक है। हम जितना केयर, जितना प्यार अपने मम्मा से करते हैं, उतना हमें अपने अर्थ से, अपने इन्वायरमेंट से करना चाहिए, ठीक है बच्चों। हम ये चाहते हैं कि हमारा मम्मा हमेशा खुश रहे, तो हम हमें आ, हमें अपने अर्थ का भी, हमें अपना इन्वायरमेंट का भी ख्याल रखना चाहिए कि हमारा इन्वायरमेंट जो है वो हमेशा हैप्पी रहे, हमेशा खुश रहे। और इन्वायरमेंट खुश कैसे रहेगा? हम इन्वायरमेंट का ख्याल रखें, इन्वायरमेंट को पल्यूट ना करके, इन्वायरमेंट को बचा के रखें। तो हम जितना अपने इन्वायरमेंट को साफ़ रखेंगे, इन्वायरमेंट उतना ही हैप्पी रहेगा, ठीक है बच्चों। तो आज से बच्चों को ये ख्याल रखना है कि आप जितना केयर, जितना प्यार अपने मम्मा से करते हो, उतना आप अपने इन्वायरमेंट का भी ध्यान रखोगे, उतना अपने इन्वायरमेंट का भी ख्याल रखोगे, ठीक है। ओके, चलो। Our environment become pollute due to various harmful activities. The three main types of pollution are air pollution, water pollution and land pollution. Look at this picture and write the type of pollution that is shown. ठीक है, जो हमारा इन्वायरमेंट है वो पल्यूट हो रहा है, वो गंदा हो रहा है, ठीक है। पल्यूट माने गंदा, ठीक है। जो हमारा इन्वायरमेंट है, हमारे जो इन्वायरमेंट है वो गंदा हो रहा है, किस वजह से? बहुत सारे हार्मफुल एक्टिविटीज़ की वजह से, ठीक है। हम कौन गंदा कर रहे हैं? हम ह्यूमंस गंदा कर रहे हैं, हम ह्यूमन है ना, तो हम जो पीपल है, जो लोग है, वो इन्वायरमेंट को गंदा कर रहे हैं, जो कि नहीं करना चाहिए, बैड हैबिट है। तो क्या बोल रहे हैं कि जो इन्वायरमेंट को पॉल्यूशन फैला रहा है वो तीन टाइप के होते हैं, ठीक है। जो पॉल्यूशन है वो तीन टाइप के होते हैं, मेन तीन टाइप के होते हैं। एक होता है एयर पॉल्यूशन, एक होता है वाटर पॉल्यूशन एंड थर्ड होता है लैंड पॉल्यूशन। एयर पॉल्यूशन माने हवा को गंदा करना, एयर माने हवा है ना, तो हवा को गंदा करना। वाटर माने पानी, पानी को गंदा करना एंड लैंड, लैंड माने ज़मीन, हमारे ज़मीन को गंदा करना, ठीक है। तो मेन इन्वायरमेंट को गंदा कैसे कर रहे हैं हम? हम एयर पोल्यूशन कर रहे हैं, वाटर पोल्यूशन कर रहे हैं, लैंड पोल्यूशन कर रहे हैं, जिसकी वजह से पूरा इन्वायरमेंट गंदा हो रहा है, जो कि हमें नहीं करना चाहिए, ठीक है। तो आपको क्या करना है, look at this picture and write the type of pollution that is shown. तो आपको यहाँ पर कुछ पिक्चर्स दिया गया है, ठीक है, पिक्चर्स को देखना है और आपको यहाँ पर राइट डाउन करना है, लिखना है, जो कि मैंने पहले से लिख के रखा है कि कौन से टाइप का पोल्यूशन है ये, ठीक है, जो कि नहीं करना चाहिए, ऐसे नहीं करना चाहिए हमें, ठीक है। तो आपको, आपको ये बताना है कि ये जो पिक्चर्स में दिखाया गया है वो किस टाइप के पोल्यूशंस है। तो फर्स्ट पे देखो, फर्स्ट पे ये एक क्या है, ये एक लड़की है जो क्या कर रहे हैं, पानी में कचरा फेंक रहे हैं, है ना, या अपने बाल्टी से कचरा पानी में फेंक रहे हैं। तो पानी में फेंकने से क्या हो गया, पानी वाटर है ना, तो वाटर क्या हो गया, पल्यूट हो गया। तो वाटर पोल्यूशन, वाटर में वो पल्यूट कर रहे हैं, वाटर को गंदा कर रहे हैं, है ना, जो कि क्या है, बैड हैबिट है और ये नहीं करना चाहिए, ठीक है, ओके। अब सेकंड है, this is air pollution. Like देखो बहुत सारे इंडस्ट्री यहाँ से क्या बहुत गंदा गंदा धुआँ निकल रहा है, ठीक है, बहुत सारे गंदा धुआँ निकल रहा है ना, जिससे क्या हो रहा है, एयर पोल्यूशन हो रहा है। एयर, ठीक है, एयर माने हवा, जैसे धुआँ गंदा जा रहा है ना, तो कहाँ जा रहा है, एटमॉस्फेयर में जा रहा है, हवा में जा रहा है। हवा क्या हो रहा है फिर, गंदा हो रहा है, हम सांस लेते हैं ना हवा से, तो हवा को गंदा नहीं करना चाहिए। तो दिस इज एयर पोल्यूशन. फिर है थर्ड, लैंड पोल्यूशन। लैंड माने हमारा ज़मीन। ये क्या है, ये एक पार्क दिखाया है यहाँ पर, है ना, पार्क है जिसमें बच्चे खेलते हैं, आप लोग खेलते हो। अब यहाँ पर देखो कितने सारे कचरा फेंके हैं, ठीक है, हमें इनको फेंकना चाहिए नहीं फेंकना चाहिए हमें, है ना। तो ये तो लैंड पोल्यूशन हो गया, लैंड को हम लैंड को पल्यूट कर रहे हैं, कचरा फेंकने से गंदा हो रहा है ये, ये हमें नहीं करना चाहिए। तो दिस इज़ लैंड पोल्यूशन. आप फिर से क्या कर रहे हैं, ये पानी में कपड़े धो रहे हैं, ठीक है, पानी में कपड़े धो रहे हैं तो पानी गंदा हो गया ना, देखो साबुन गिरकर पूरा पानी गंदा हो गया। तो दिस इज़ वाटर पोल्यूशन, जो करना चाहिए नहीं करना चाहिए। इनसे क्या हो रहा है, हमारे Mother earth को हार्म पहुंच रहा है, ठीक है, नुकसान पहुंच रहा है, तो ये नहीं करना चाहिए। This is also land pollution. देखो ये एक रोड है, ठीक है, रोड जिससे हम गाड़ी चलाते हैं जिस पर, ठीक है, तो रोड पर देखो प्लास्टिक बॉटल्स फेंके हैं, जिससे क्या होता है, ये गंदा दिख रहा है, है ना। आप लोग क्या करते हो, आप लोग नहीं तो हम देखते हैं कि लोग क्या करते हैं, ट्रैवल करते टाइम पानी पीकर या जूस या कोल्ड ड्रिंक जो भी पीकर बोतल बाहर फेंक देते, तो कितना गंदा दिख रहा है देखो, है ना। इतना अच्छा इन्वायरमेंट है हमारा, हम उस पर कचरा फेंक के गंदा कर रहे हैं। तो दिस इज़ लैंड पोल्यूशन, जो कि हमें नहीं करना चाहिए, ठीक है।
अब ये है this is also air pollution. ये गाड़ी जा रहा है, गाड़ी से कितना गंदा क्या धुआँ निकल रहा है, है ना। तो ये धुआँ कहाँ जाएंगे, सेम लाइक यहाँ है, ठीक है। ये धुआँ कहाँ जा रहा है, एयर में जा रहा है, एयर में, ठीक है। एयर माने हवा में जा रहे हैं, तो हवा क्या हो गया, गंदा हो गया। तो हमें ये नहीं करना चाहिए। तो बच्चों आपने भी इनको फिल करना च-, फिल करो अपने बुक पर, ठीक है। आप लोग पहले इनको समझो कि क्या होता है। वाटर पोल्यूशन, वाटर में गंदा फेंकने से वाटर पोल्यूशन होता है। एयर गंदा होने से एयर पोल्यूशन होता है। लैंड को, ठीक है, लैंड जहाँ पर हम रहते हैं उस पर प्लास्टिक बॉटल्स या कचरा फेंकने से लैंड पोल्यूशन होता है। वाटर पोल्यूशन, पानी में गंदा, अ, पानी डालने से, कपड़ा गंदा गंदा धोने से वाटर पोल्यूशन होता है। फिर लैंड पोल्यूशन, फिर से, फिर से हमें कचरा रोड पर नहीं फेंकना चाहिए। एयर पोल्यूशन, जो, अ, गाड़ी के इंजन होते हैं वो बहुत गंदा गंदा धुआं छोड़ते हैं, तो इससे क्या होता है, एयर पोल्यूशन। तो बच्चों हमें क्या करना चाहिए, Mother Earth का केयर करना चाहिए, हमें पॉल्यूट नहीं करना चाहिए, अपने इन्वायरमेंट को बचा के रखना चाहिए। जो भी अगर आप प्लास्टिक वगैरह आपके पास होगा तो आप उसको इधर उधर नहीं फेंकोगे, वो लैंड पोल्यूशन होता है। वाटर में भी नहीं फेंकोगे, वो वाटर पोल्यूशन होता है। आप लैंड पर भी नहीं फेंकोगे, वो लैंड पोल्यूशन होता है। आप क्या करोगे, उसको कैरी करके लाओगे, फिर कहीं डस्टबिन होगा तो उस डस्टबिन में डाल दोगे, ठीक है। ओके, तो बच्चों इनको फिल कर लेना, ठीक है। Thank you.